प्रतापगढ़ में सड़क दुर्घटना में घायल अधेड़ की इलाज के दौरान प्रयागराज स्थित स्वरूप रानी मेडिकल कॉलेज में मौत हो गई। मृतक का शव गांव पहुंचने पर तनाव का माहौल बन गया। परिजनों का कहना है कि यह घटना दुर्घटना की नहीं, बल्कि इसे जानबूझकर आपराधिक घटना के रूप में हादसे की साजिश की गई है। कोतवाली के गिरहरी निवासी दिग्विजय प्रताप सिंह 50 बीते 29 अप्रैल को दोपहर गांव से लालगंज बाइक से आ रहे थे। संगम चौराहे के समीप कार की टक्कर में वह गंभीर रूप से घायल हो गए। इलाज के लिए परिजन उसे एसआरएन प्रयागराज ले गए थे, जहां पर इलाज के दौरान लाल दिग्विजय सिंह की सांसें थम गईं। मौत की सूचना आते ही मृतक के घर कोहराम मच गया। देर शाम मृतक का शव घर पहुंचा तो परिजन आक्रोशित हो उठे। मौके पर मौजूद पुलिस के अफसर परिजनों को समझाने बुझाने के बाद परिजनों ने शव का अंतिम संस्कार कर दिया। मामले में पूर्व अधिवक्ता संघ लालगंज के पूर्व अध्यक्ष एवं किसान आंदोलन के राष्ट्रीय अध्यक्ष राव बीरेन्द्र सिंह ने कहा कि मामला पूरी तरह से हत्या की ओर इशारा करता है। यदि मामले में न्यायिक जांच न हुई और दोषियों के विरुद्ध कार्रवाई में हीला हवाली किया गया तो हम लोग भी पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने के लिए मैदान में आ जाएंगे। पेश है प्रतापगढ़ से हमारे संवाददाता प्रमोद श्रीवास्तव की खास रिपोर्ट।
लाल दिग्विजय सिंह हमारे किसान आंदोलन के सदस्य थे। हमें अफसोस है कि हमारे समाज के एक व्यक्ति के साथ उसकी प्रॉपर्टी हड़प ली जाती है, उसके बेटे पर प्राणघातक हमला होता है जिसकी एफआईआर थाने में दर्ज है, उसकी बेटी को सरेआम दिन दहाड़े उसका अपहरण हो जाता है जिसकी एफआईआर दर्ज है, और उस लाल दिग्विजय सिंह की एफआईआर करने के कारण उसे बार बार धमकी दी जाती है कि मुकदमा वापस ले लो वरना हम तुम्हें जान से मार डालेंगे। इस धमकी को थाने ने नहीं सुना और उसकी दुर्घटना करा करके हत्या कर दी गई। ये हत्या एक बहुत बड़ा कलंक है। ये सीधे सीधे इस हत्या को हम जेहादी हत्या मानते हैं। ये लव जेहाद इसको कह लीजिए, यह कह लीजिए कि किसी एक समाज को, किसी हिंदू को प्रताड़ित करने का एक बहुत ही भयानक तरीका अपनाया जा रहा है। यह समाज अब बर्दाश्त करने वाला नहीं है। हमारा यह कहना है सरकार और कानून और ये व्यवस्थाएं अगर उस पीड़ित परिवार को न्याय नहीं दे, देती हैं तो हम सब सीधे सीधे मैदान में उतरेंगे और इन जेहादियों का, इन हत्यारों का, इन अपहरणकर्ताओं का, इन बलात्कारियों का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए हम मैदान में आएंगे।